Makar Sankranti 2023 नए साल में कब मनाई जाएगी मकर संक्रांति? चौदह या पंद्रह जनवरी को। कुछ विद्वानों का मत है कि मकर संक्रांति चौदह जनवरी को होगी तो वहीं कुछ विद्वानों का कहना है कि मकर संक्रांति पंद्रह जनवरी को मनाई जाएगी। आइए जानते हैं कि साल 2023 में मकर संक्रांति की सही तिथि क्या है। जय श्री राम दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल में। आप सबको मेरी तरफ से मकर संक्रांति की शुभकामनाएँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें व सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाकर ऑल सेलेक्ट कर लें, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। पंचांग के अनुसार मकर संक्रांति का पर्व पौष माह की शुक्ल पक्ष की त्रयोदशी तिथि को मनाया जाता है। मकर संक्रांति हिंदू धर्म का प्रमुख त्यौहार है। इसे देश भर में अलग अलग नामों के साथ मनाया जाता है। मकर संक्रांति को लोहड़ी, उत्तरायणी, खिचड़ी, तहड़ी, पोंगल आदि जैसे नामों से भी जाना जाता है। इस दिन स्नान, दान, पूजा पाठ और तिल खाने की परंपरा है। मकर संक्रांति के दिन ही ग्रहों के राजा सूर्य धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करते हैं। वैसे तो मकर संक्रांति का पर्व प्रत्येक वर्ष चौदह जनवरी के दिन ही मनाया जाता है, लेकिन 2023 में मकर संक्रांति के डेट को लेकर लोगों के बीच असमंजस की तिथि है। पंचांग के अनुसार साल 2023 में मकर संक्रांति का पर्व उदयातिथि के अनुसार रविवार 15 जनवरी को मनाया जाएगा, क्योंकि सूर्य शनिवार 14 जनवरी रात आठ बज के इक्कीस मिनट पर धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश करेंगे। मकर संक्रांति का पुण्य काल मुहूर्त सात पंद्रह से बारह तीस तक रहेगा और महापुण्य काल मुहूर्त सात पंद्रह से नौ पंद्रह तक रहेगा। मकर संक्रांति के दिन करें ये कर्म। मकर संक्रांति के दिन पानी में तिल और गंगा जल मिलाकर स्नान करना चाहिए, इससे कुंडली में ग्रह दोष दूर होते हैं। मकर संक्रांति के दिन काला तिल, गुड़, लाल चंदन, लाल फूल और अक्षत मिश्रित जल से सूर्य को अर्घ्य देना चाहिए। मकर संक्रांति के दिन दान पुण्य करने का भी विशेष महत्व है। इस दिन गरीबों को दान दें। मकर संक्रांति के दिन गुड़ और तिल की मिठाई खाने के साथ ही खिचड़ी बनाने और खाने की परंपरा है। दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, राधे राधे, जय श्री कृष्ण, हैप्पी मकर संक्रांति।